ना होम पेज की अगर हम बात करें तो होम पेज में चलते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिखा home page dot P Y. यहाँ देखो ये बहुत सही है, यहाँ पर हम ListView का प्रॉपर यूज़ कर सकते हैं क्योंकि हमारा जो क्वेरी है वो बिल्कुल सिंपल है, courses dot object dot all, और यहाँ पे ही हमारे सिर्फ टेम्पलेट नेम है। क्या कर रहे हैं हम, कुछ नहीं। तो सिर्फ जो रेंडर लिखने वाला जो ये सारी चीज़ें हैं इसको कोई मतलब नहीं लिखने का। तो ये कुछ काम यहाँ बढ़ रहा, तो मैं इसको क्लास में कन्वर्ट कर सकता हूँ। कैसे? तो हम इसको क्लास में कन्वर्ट करेंगे। मैंने इस क्लास को कहा home page class, home page view कह देते हैं इसको, ठीक है, होम पेज व्यू। और इसको मैं यहाँ पर इनहेरिट करूँगा ListView. सो ListView को हम यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पर हम मैं कहूँगा from Django, from Django dot views dot generics dot generic dot views dot generic, okay generic. यहाँ से मुझे इंपोर्ट करना है ListView को, और यहाँ पे हम होम पेज है इसको हम ListView का सब क्लास बनाएंगे ना। यहाँ पे कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ मुझे डिफाइन करनी है। पहला है टेम्पलेट नेम। तो यहाँ पे मैं कहूँगा template underscore name. Template name क्या है, तो टेम्पलेट नेम है कोर्सेज डॉट, कोर्सेज के अंदर है home slash H T M L. तो ये आ गया कोर्सेज के अंदर home dot H T M L. इसके बाद मुझे बताना है क्वेरी सेट क्या है, तो यहाँ पे मैं बताऊंगा query set. Query set is equal to क्या है, courses dot objects dot all. ये हो गया हमारा क्वेरी सेट। ओके, बस इतना ही है ना। उसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। Now template name क्या है, क्वेरी सेट हो गया, क्वेरी सेट हो गया। अब इसके बाद मुझे बताना है ये क्या करेगा, ऑब्जेक्ट लिस्ट के अंदर उसको असाइन करेगा। तो मैं ऑब्जेक्ट लिस्ट के अंदर असाइन नहीं कराना चाहता हूँ इसको। मैंने किसी, आ, एक की मैंने क्रिएट किया होगा, तो मैं home dot H T M L में चल के देख लेता हूँ क्या की मैंने यूज़ किया है यहाँ पे। Home dot H T M L, okay कहाँ आ चुका हूँ मैं, home dot H T M L में, ये रहा रो, ठीक है। Home dot H T M L मैंने यहाँ पे कोर्सेज यूज़ किया है, तो मैं वहाँ पर उसका नाम चेंज करके कोर्सेज करना चाहता हूँ, ठीक है। अगर मैं इसको यहाँ से चेंज करके ऑब्जेक्ट अंडर स्कोर लिस्ट कर दूँ तो मुझे कुछ नहीं करना पड़ेगा होम पेज में भी अब, ठीक है। तो मुझे बस दो लाइन से मेरा काम हो जाएगा ना। मैंने सेव किया। अब क्या करेंगे, हम इस होम पेज व्यू को इनिट डॉट पी वाई में इंपोर्ट कर देते हैं। तो यहाँ से मुझे जो होम है इसको मुझे रिमूव करना है, होम पेज व्यू आ गया ना। उसके बाद इसे हमें यू आर एल्स में यूज़ करना है, तो U R L dot P Y में जाएंगे। ये जो होम है इसको हम रिमूव करेंगे, यहाँ पे हम करेंगे क्लास होम पेज व्यू, और इस होम पेज व्यू की जगह पे हम लिखेंगे home page view dot as view. Okay, now save किया, वापस चलते हैं। बस दो लाइन मैंने लिखी है और मेरा काम यहाँ पे हो जाएगा। Now nav बार पे क्लिक किया तो ये देखो होम पेज हमारा आ गया, प्रॉपर चल रहा है। होम पेज कैसे चल रहा है, सिर्फ हमने दो लाइन लिखी। कौन सी दो लाइन, ये रहा है क्लास क्रिएट किया और ये क्रिएट कर दिया। अब अगर आप होम पेज में चाहते हो यहाँ ऑब्जेक्ट लिस्ट ना आए, यहाँ पे कोर्सेज ही रहे, जैसा था वैसा ही रहे नाम इसका, ठीक है। तो अभी ये काम नहीं करेगा क्योंकि, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट लिस्ट में फॉर्म कर रहा है। देखो होम पेज चला गया। तो मैं यहाँ पे अगर कोर्सेज में चेंज करना चाहता हूँ कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट का नाम, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा context underscore object underscore name is equal to, मैं इसको चाहता हूँ कोर्सेज में कन्वर्ट करना, तो अब ये कोर्सेज में कन्वर्ट हो जाएगा ना। पेज को रिलोड किया तो यहाँ देखो कि ये सारे कोर्सेज दिखने लगे। तो ये यहाँ पे फ़ायदा होता है जेनेरिक व्यूज़ को यूज़ करने का।